वाल्कम को बैचलर्स कुकिंग आज हम आपको बनाना सिखाएंगे चिक्पी स्टॉफ सेंडविच जी हां बहुत अच्छी डेश है थाई प्रूटीन डेश है तो इसके लिए क्या करना है एक स्टफिंग तयार करनी है लेकिन स्टफिंग तयार करने के पहले हमें क्या करना था जो हमने कर लिया है कि ये जो काभुली चने होते हैं या छोले जिसको कहते हैं इनको रात भर भिगो के रखा उसके बाद कोकर में तीन-चार विसल आने तक अच्छी तरह से पका लिया है अब इसकी हम एक प्रॉपर स्टफिंग रियार करेंगे पर उससे सैंड्वेच मनाएंगे तो चलिए बनाना शूरू करते हैं तो चलिए सबसे पहले डालते हैं इसमें लगबग एक से दो चम्मच तेल डाल दें और तेल को गरम होने दें तो तो तेल हमने डाल लिया है अब इसमें हम सबसे पहले डालेंगे लगबग आधा चम्मच जीरा थोड़ा सब जीरा को पकने में जबाब का जीरा पक जाए उसके बाद हमें इसमें डालनी है एक मीडियम साइज की अन्या इसको पिंक होने तक ही पकाना है ब्राउन नहीं करना है साथी इसमें डालने आप स्वाध अनुसार एक हरी मिर्च में डाल दिये आपको अगर ज्यादा तीका पसंद करते हैं तो ज्यादा हरी मिर्च भी डाल सकते हैं और इसके साथ ही इसमें डाल देंगे लगवा एक चम्मत जिंजर गाले पेस्ट अच्छी तरह से भूम लें और अब इसमें डालेंगे हम एक टमाटर टमाटर डालने के बाद हम इसमें एड करेंगे कुछ ड्राय मसाले सबसे पहले लेले हल्दी लगवाग आधा चम्मच हल्दी एक चम्मच के लगवाग कुरियंडर सीट पाउडर या धनिया पाउडर इसके साथ की स्वादानुसार इसमें डाल लेंगे हम लाल मिर्च रैड चिली पाउडर ये भी आप स्वादानुसार ले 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 इसको मिक्स कर ले एक बार अब एड करें स्वादानुसार नमक थोड़ा सा पका ले मसालों को और अब इसमें एड करेंगे हम ये लगवग 200 ग्राम जो हमने काबुली चने अबाले थे वो इससे रचेट अच्छी तरह से ठून ले और अब इसमें एड करें गरम मसाला जो गरम मसाला हमने बनाया था लगवग एक चम्मच овी आख़ी में ही डालना है ताकि उसका जो फ्रेशनेस हर वो बनी रहती है इसको अच्छी तरह से मिक्स कर ले और इसके बाद इसको ढग कर लगभग एक मिनिट के लिए पका ले ताकि छोले में जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए और हमारे सूखे छोले तयार हो जाए तो एक मिनिट हो चुका है और यह हमारे छोले भी अच्छी तरह से तयार हो गए है तो जो हमारी स्टफिंग हमने तयार की थी उसके ठंडे होने का हमने वेट किया अब वो ठंडे हो गई है अब उसको मिक्सी में डालकर ग्राइंट कर लेते हैं और ग्राइब कर लिया है ये इस तठरहे से पेश तयार हो जाएगा अब चली आगे की प्रोसेस शूरू करते हैं तो जो हमने स्टफिंग तयार की थी और जिसको ग्राइब कर लिया था अब उसको ये ब्रैड के उपर अच्छी तरह से स्प्राइड कर दें और इसके बाद इसमें डालें थोड़े से प्यास उपर से और साथ ही डालें थोड़े सी धनिया पत्ती जो इस्टफिंग है वो बीच में ही ज्यादा रखनी है चानों तरफ नहीं फैलानी है क्योंकि जब उन ब्रेंड दूसरी रखेंगे उसके उपर और उसको प्रेस करेंगे तो उचानों तरफ हैल जाएगी प्लस टोस्टर में जब पकेगी तब भी उचानों तरफ हैल जाएगी तो हलका साथ इसको प्रेस कर लें और इसके उपर रखें दूसरी प्रेड और इसको प्रेस कर लें इसके उपर अच्छी तरह से बटर लगा लें दोनों तरफ लगा ले जिस साइड में आपने बटर लगाया है उस साइड को उल्टा करके रखना है तोस्टर के अंदर तो इसको रखें इस तरह से और इस तरह भी बटर लगा लें और इसके बाद टोस्टर करें बंद है चलिए काफी अच्छी खुश्बू आने शुरू हो गई है और यह हमारा चिकपी सेड़िच एकदम तयार है इसको निकाल लें और इसको सर्प करें लें झाल लें